हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। दोस्तों आपके YouTube channel Job India में स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे YouTube channel Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो। जी हां दोस्तों, आपके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी लेकर आ चुका हूं। UP NHM भर्ती 2022। दोस्तों UP NHM की तरफ से Staff Nurse 2400 plus Vacancy निकाली गई थी। जी हाँ दोस्तों, अक्टूबर 2021 में, और इसका एग्जाम जो है दिसंबर 2021 में हुआ था। इसके बारे में दोस्तों एक नई अपडेट आ चुकी है। आप लोगों का दोस्तों फाइनल रिजल्ट आ चुका है। जी हाँ, ये आपके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी लेकर आ चुका हूँ। जी हाँ दोस्तों, दिसंबर 2021 में एग्जाम हुआ था, तो Staff Nurse 2400 प्लस का दोस्तों रिजल्ट यहाँ पे आ चुका है। दो सेकंड के अंदर जो है आप लोग पीडीएफ को डाउनलोड भी कर सकते हो और कैसे आपको रिजल्ट देखना है इसकी भी जानकारी देने वाले हैं। तो बिल्कुल अभी अभी यहाँ पे रिजल्ट आप लोगों का आ चुका है। आज है दस जुलाई, आज की दोस्तों नई अपडेट यहाँ पे निकल के आ रही है। तो चलिए दोस्तों आप लोगों को लेके चलते हैं सबसे पहले वेबसाइट पर। उससे पहले आपको एक इन्फॉर्मेशन दे दें। तो दोस्तों अगर आप लोग UP triple S C P E T PET की तैयारी करना चाहते हो, इसके लिए अगर आप लोग बुक लेना चाहते हो तो दोस्तों आपको बता दें सरस्वती प्रकाशन प्राइवेट लिमिटेड की दोस्तों यह बुक है। इसे आप लोग ऑनलाइन बाई कर सकते हैं या आप लोग ऑफलाइन दोस्तों बुक जो है अपने घर भी मंगवा सकते हैं। साथ ही आप आपको दोस्तों बता दें जो भी यहाँ पे कॉपी किताबों की दुकानें हैं वहाँ पर भी आपको दोस्तों यह बुक मिल जाएगी। इस बुक की खासियत की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों आपको इक्कीस सौ प्लस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रखे गए हैं। साथ ही आपके दोस्तों व्याख्यात्मक हल प्रतिदर्श प्रश्न पत्र दिए गए हैं और यहाँ पे जो है आपके पिछले साल का सॉल्व पेपर्स भी दिया गया है। इसे आप लोग देखिए बुक कर सकते हैं, क्योंकि आपके जो भी यहाँ पे सिलेबस हैं उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे इस बुक को तैयार किया गया है। आप लोग यहाँ पे नीचे इसका सैंपल देख सकते हैं। तो इसे दोस्तों आप लोग दो तरीके से, तीन तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, कॉन्टैक्ट नंबर, वहाँ पे आप लोग बात करके क्या कर सकते हो, पेमेंट करके जो है व्हाट्सएप पर आप लोग जो है एड्रेस दे के अपने घर बुक मंगवा सकते हो, या आप लोग जो है किसी भी कॉपी किताबों की दुकान पर जाके आप लोग जो है इस बुक को खरीद सकते हैं, या आप लोग ऑनलाइन Flipkart के थ्रू भी पेमेंट करके आप लोग जो है ऑनलाइन जो है डिलीवरी के थ्रू भी पेमेंट करके मंगा सकते हो बुक। तो ये बहुत ही अच्छी बुक है, आप लोग यहाँ पे देख लो दोस्तों। तो अगर आप लोग मंगवाना चाहते हो ऑनलाइन तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, आप लोग जो है खरीद सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, यह दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पे आप लोगों का डेट दिया गया है, आप लोग डेट देख सकते हैं। National Health Mission, Department of Health and Family Welfare, Government of UP, UP NHM का दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट है। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां पे क्लिक करके डायरेक्ट दोस्तों आप लोग इस वेबसाइट पर आ सकते हो। यहां पे जो है जैसे आप लोग आओगे देख सकते हो आपके लिए नई अपडेट आ चुका है। डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट फॉर चौबीस सौ plus contractual vacancies of staff nurse under NHM UP, UP NHM की तरफ से 2400 प्लस का दोस्तों यहाँ पे रिजल्ट आ चुका है। तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके प्यारे दोस्तों आप लोग जो है पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए यहाँ पे पीडीएफ जो है डाउनलोड हो चुका है, मैं आपको लेके चलता हूँ सबसे पहले पीडीएफ वाले ऑप्शन पर। तो दोस्तों आप लोगों का यहाँ पे देखिए पीडीएफ जो है ओपन हो चुका है। यहाँ पे दोस्तों आप लोग सबसे पहले चेक कर सकते हो list of candidate shortlisted for staff nurse vacant positions as per notification number दिया गया है 588। यहाँ पे देखोगे तो आपका डेट मेंशन किया गया है, जिस डेट को दोस्तों आपका नोटिफिकेशन पब्लिश किया गया था 18 अक्टूबर 2021 को दोस्तों आपका नोटिफिकेशन पब्लिश किया गया था। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। तो दोस्तों बता दें दिसंबर 2021 में दोस्तों आपका एग्जाम हुआ था और 18 अक्टूबर 2021 के डेट में दोस्तों यह नोटिफिकेशन पब्लिश किया गया था। तो इसका दोस्तों यहाँ पे प्रोग्राम वाइज जो है लिस्ट आ चुका है। सबसे पहले आप लोग देखोगे यहाँ पे list of shortlisted candidate under child health staff nurse NBSU। तो दोस्तों NBSU staff nurse child health में अगर आपने फॉर्म को अप्लाई किया है तो उसका यहाँ पे लिस्ट दिया गया है। देखिए दोस्तों प्रोग्राम वाइज यहाँ पे लिस्ट आप लोगों का दिया गया है, जिसमें अप्लीकेंट्स नेम यहाँ पे दिया गया है, आप लोग अपना नेम देख सकते हो। इसके बाद दोस्तों आप लोग यहाँ पे कैटेगरी देख सकते हो और यहाँ पे आप लोग अपना रोल नंबर देख लो। इस तरीके से आप लोग अपने रिजल्ट देख सकते हैं, आपको शॉर्टलिस्ट किया गया है या नहीं किया गया है। और अगर आप लोग दो सेकंड के अंदर दोस्तों अपना रिजल्ट यहाँ पे देखना चाहते हो तो जैसे आप लोग पीडीएफ को डाउनलोड करोगे, पीडीएफ को डाउनलोड करने के बाद जो है इस तरह से दोस्तों आपको एक ऑप्शन शो करेगा। तो क्या करना है, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद जो है आप लोग जो है रोल नंबर के थ्रू अगर अपना रिजल्ट देखना चाहते हो तो यहाँ पे आपको अपना रोल नंबर देना है। जैसे दोस्तों आप लोग रोल नंबर दोगे तो आपके जो भी यहाँ पे लिस्ट में रोल नंबर है, अगर आपको शॉर्टलिस्ट किया गया होगा तो आपके जो भी रोल नंबर है उसे दोस्तों हाईलाइट कर दिया जाएगा। तो आप लोग जो है दो सेकंड के अंदर अपना रिजल्ट दोस्तों चेक कर सकती हो। इसके अलावा जो है आप लोग अपना नेम भी यहाँ पे नेम भी दोस्तों देकर नेम भी टाइप करके जो है रिजल्ट देख सकते हो। आपके नेम के थ्रू जो भी शॉर्टलिस्टेड हैं उनकी लिस्ट जो है उनका उनका नाम दोस्तों हाईलाइट हो जाएगा। तो बिल्कुल आप लोग दो सेकंड के अंदर जो है दोस्तों रिजल्ट यहाँ पे चेक कर सकते हो। जैसे देखोगे यहाँ पे जो है देखिए दोस्तों child health staff nurse NBSU का दोस्तों लिस्ट दिया गया है, इसे आप लोग अच्छे से चेक कर लो। यहाँ पे आपकी कैटेगरी दी गई है, यूआर कैटेगरी, आपके रोल नंबर दिए गए हैं और आपके दोस्तों नेम दिए गए हैं। देखिए टोटल यहाँ पे दोस्तों 64 पेज का पीडीएफ है। जी हाँ, 64 पेज का दोस्तों पीडीएफ है और 9 प्लस प्रोग्राम है, जिसमें दोस्तों ये वैकेंसी निकाली गई थी 9 प्लस प्रोग्राम, उसका दोस्तों यहाँ पे लिस्ट आ चुका है। आगे दोस्तों मैं अभी आपको एक नई अपडेट दूंगा कि आपका स्कोर कार्ड कब आएगा, कट ऑफ क्या गई है, ये सभी की जानकारी मैं अभी आपको वीडियो को लास्ट में देने वाला हूँ। बस थोड़ा आप लोग वेट करिए। देखिए यहाँ पे दोस्तों आओगे जैसे चौदह नंबर पे, यहाँ पे आप लोग देखोगे list of shortlisted candidate under child health staff nurse NRC। तो दोस्तों एनआरसी Staff Nurse का लिस्ट यहाँ पे दिया गया है, आप लोग दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं। अपना कैटेगरी यहाँ पे देख लो, आप लोग अपना नेम यहाँ पे देख लो, आप लोग दोस्तों अपना यहाँ पे रोल नंबर देख सकते हो।
इसके बाद जो है जैसे आप लोग नीचे आओगे तो यहाँ पे जो है आप लोग देख सकते हो list of short listed candidate under child health staff nurse S N C U. तो दोस्तों एस एन सी यू का यहाँ पे देखिए लिस्ट दिया गया है, आप लोग इसे चेक कर सकते हो। आपके रोल नंबर दिए गए हैं, कैटेगरी वाइज यहाँ पे आप लोग दोस्तों चेक कर लो। ऐसे करके यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे देखिए दोस्तों ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसमें दोस्तों सबसे ज़्यादा वैकेंसी थी मैटरनल हेल्थ। जी हाँ, मैटरनल हेल्थ Staff Nurse में दोस्तों आपके यहाँ पे नाम दिए गए हैं, आपके रोल नंबर दिए गए हैं, आपकी कैटेगरी दी गई है, आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हो। इसी तरह से देखोगे तो बहुत सारे यहाँ पे नाइन प्लस प्रोग्राम जो है हैं और नाइन प्लस प्रोग्राम का दोस्तों लिस्ट यहाँ पे आ चुका है। तो अच्छे से आप लोग देख लो और अगर आप लोग दो सेकंड के अंदर दोस्तों रिजल्ट देखना चाहते हो तो आप लोग बड़े आराम से दोस्तों रिजल्ट जो है देख सकते हो। अब दोस्तों जैसे आप लोग नीचे आओगे, देखिए सिक्सटी फोर का पी जी पी डी एफ है, सिक्सटी फोर पेज का पीडीएफ है। और जैसे आप लोग नीचे आओगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको नीचे आना है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट आप लोगों के लिए है, जिसमें आप लोग देखिए बोला जा रहा है note rank under category and other details will be shared through score card and link regarding the same will be uploaded on UP NHM portal shortly. तो दोस्तों UP NHM के पोर्टल पर यानी कि UP NHM के वेबसाइट पर जो है आपके स्कोर कार्ड पब्लिश किए जाएंगे। उस स्कोर कार्ड में दोस्तों आप लोग जो है अपना कैटेगरी वाइज रैंक देख सकते हो। इसके साथ ही दोस्तों आपके यहाँ पे कितने कट ऑफ गए हैं उसे भी आप लोग देख सकते हैं स्कोर कार्ड में, और आपके कितने मार्क्स हैं स्कोर कार्ड के थ्रू देख सकते हो। तो दोस्तों UP NHM के वेबसाइट पर जल्द ही स्कोर कार्ड जो है आप लोगों का यहाँ पे पब्लिश किया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों आपके डिस्ट्रिक्ट वाइज जो है, जो आपने प्रेफरेंस दिया है, डिस्ट्रिक्ट प्रेफरेंस दिया है, उसके अकॉर्डिंग जो है आपके दोस्तों मेरिट लिस्ट भी पब्लिश की जाएगी। ये आपके लिए दूसरी नई अपडेट है। तो पहली अपडेट है दोस्तों आपके स्कोर कार्ड जो है जल्दी यहाँ पे जारी किए जाएंगे, जिसमें नंबर वन आपके कट ऑफ दिए रहेंगे, नंबर टू आपके मार्क्स दिए रहेंगे, नंबर थर्ड जो है आपके रैंक दिए रहेंगे। ये सभी आपके दोस्तों स्कोर कार्ड में दिए रहेंगे। और नंबर टू में दोस्तों आपके डिस्ट्रिक्ट प्रेफरेंस जैसे आपने दिया है उसके अकॉर्डिंग जो है आपके दोस्तों फाइनल मेरिट लिस्ट जो है पब्लिश की जाएगी। तो यह दोस्तों आपके लिए बहुत ही बड़ी और नई अपडेट है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कैसा लगा वीडियो जरूर बताइएगा। Thank you दोस्तों।